हेलो फ्रेंड, आज हम आपके लिए बहुत ही यूनिक सा sleeves design का वीडियो लेकर आए हैं। तो फ्रेंड, डिजाइन बनाने के लिए हमने एक लंबा सा चौड़ा सा कपड़ा लिया है। कपड़े की चौड़ाई 19 इंच है और कपड़े की लंबाई 13 इंच है। तो ऐसे कपड़े की लंबाई और चौड़ाई आपको नाप लेनी है। अब हम कपड़े को उल्टा करेंगे तो देखेंगे फ्रेंड, ये देखिए हमने कपड़े पे ऐसे बकरम लगाकर एक एक इंच की चौड़ाई नापते हुए हमने ऐसे लाइन अप कर ली है। तो आपको भी ऐसे लाइन अप कर लेना है एक एक इंच की चौड़ाई नापते हुए। फिर जहाँ पे हमने लाइन अप किया है वहाँ से ऐसे हमें कपड़े को फोल्ड करके इस्त्री करके क्रिच बैठा देना है। ये देखिए, इसे क्रिच कहते हैं। जहाँ जहाँ हमने लाइन अप किया है वहाँ से कपड़े को ऐसे फोल्ड करके हम क्रिच बैठा देंगे। अब हम कपड़े को ऐसे फोल्ड करके इसके किनारे की साइड में एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। तो कपड़े पे हमें ऐसे सीधी सिलाई चला लेनी है। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे। तो ये देखिए, आपको ऐसे सिलाई करनी है। अब हम दूसरे वाले लाइन पे कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे और पहले वाले स्टेप को फॉलो करते हुए हम इसके किनारे की साइड में एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से सारे लाइन के ऊपर आपको कपड़े को ऐसे फोल्ड करके इसके ऊपर सिलाई चला लेनी है। तो ये देखिए, हमने सारे लाइन के ऊपर सिलाई चला ली है। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हम कपड़े को उल्टा करेंगे और इसमें डिजाइन बनाने के लिए हम स्केल लेंगे। स्केल की जितनी चौड़ाई है आपको ऐसे स्केल को यहाँ पे लगाते हुए एक बराबर में सीधी लाइन अप कर लेनी है। जितना स्केल की चौड़ाई है बिल्कुल उतना ही आपको भी लेना है। बिल्कुल इसी तरीके से हम लाइन अप करते जाएंगे। लाइन अप करने के बाद अब हमें कपड़े को फोल्ड करना है। तो हमने जहाँ पे लाइन अप किया है वहीं से हमें कपड़े को ऐसे फोल्ड करना है और यहाँ पे हमें इस्त्री कर देना है जिससे क्रीच बैठ जाएगा। ये देखिए, हमने सारे लाइन के ऊपर कपड़े को फोल्ड करके इस्त्री कर लिए जिससे हमारा बहुत ही अच्छा क्रीच बैठ चुका है कपड़े में। अब हमें कपड़े को ऐसे फोल्ड करते हुए पहले वाले स्टेप को फॉलो करते हुए इसके किनारे की साइड में हम सिलाई चला लेंगे। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। अब दूसरे वाले लाइन पे हम कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे और इसके किनारे की साइड में सिलाई चला लेंगे।
तो ये देखिए फ्रेंड, हमने सारे लाइन पे ऐसे सिलाई चला दी है। ये बहुत ही सुंदर सा चौकोर शेप वाला डिजाइन बन चला है हमारे कपड़े में। अब हम इसे उल्टा करेंगे। उल्टा करने के बाद कपड़े को हमें ऐसे फोल्ड करना है और जो आपका आस्तीन का साइज है वो साइज नापने के बाद आस्तीन के शेप में हमें इसकी कटिंग कर देनी है। तो ऐसे हम इसकी कटिंग कर देंगे। अब हम यहाँ से हल्का सा तिरछी में कट कर देंगे, जैसा कि आस्तीन के शेप में किया जाता है। अब हमें क्या करना है, इस डिजाइन में हमें छोटा-छोटा मोती लगाना है। काफ़ी छोटा-छोटा मोती होना चाहिए, जैसा कि ये है। सारे डिजाइन के कोने की साइड में हम मोती को ऐसे लगा लेंगे। ये देखिए, हमने सारे डिजाइन के कोने की साइड में मोती को लगा लिया है। बिल्कुल इसी तरीके से आपको भी लगा लेना है सुई धागा के मदद से। बॉर्डर वाला डिजाइन बनाने के लिए अब हमें चौकोर शेप में दो कलर का कपड़ा लेना है। कपड़े की लंबाई और चौड़ाई दोनों साढ़े तीन इंच है। दोनों कपड़े की साइज सेम है। अब हम ये वाला कपड़ा लेंगे, इसे ऐसे फोल्ड करेंगे। दूसरे वाले कपड़े को भी हम फोल्ड कर लेंगे। अब इस वाले कपड़े में हम दूसरे वाले कपड़े को ऐसे ज्वाइंट करेंगे और पहले वाले कपड़े को यहाँ से ऐसे फोल्ड करके इसके किनारे की साइड में हम सिलाई चला लेंगे। सेम स्टेप को फॉलो करते हुए हम दूसरे वाले डिजाइन को भी ऐसे ही तैयार करेंगे। अब हमें इसके किनारे की साइड में सिलाई चलाने के लिए पहले वाले डिजाइन में यहाँ पर ज्वाइंट करना है ऐसे, और इसके किनारे की साइड में सिलाई चला लेना है। इस तरीके से आप इस डिजाइन को बहुत ही इजी स्टेप में तैयार कर सकते हैं। बिल्कुल इसी तरीके से हमें सारे डिजाइन को तैयार करते हुए एक दूसरे में ज्वाइंट कर देना है और इस लाइन को कंप्लीट कर देना है। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हमें किनारे की साइड से एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग करना है, तो यहाँ से हम एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर देंगे। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर ऑल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। अब हमें इस बॉर्डर वाले डिजाइन को आस्तीन के कपड़े में ज्वाइंट करना है। तो ये रहा हमारा आस्तीन का कपड़ा। बॉर्डर वाले डिजाइन को हम यहाँ पर ऐसे लगाएंगे। अब हम इसके किनारे की साइड में एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हमें यहाँ से धागे को कट कर लेना है। धागे को कट करने के बाद अब हम किनारे की साइड से एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेंगे।
अब हमें इसके ऊपर की साइड से सिलाई चलानी है, जिससे हमारा डिजाइन और आस्तीन का कपड़ा परफेक्ट शेप में बैठ जाएगा। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने इस तरीके से बहुत ही इजी स्टेप को फॉलो करते हुए इस डिज़ाइन को तैयार कर लिया है। आपको हमारी डिज़ाइन कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए डिज़ाइन के साथ। Thanks for watching my video.